नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel Pabbly Hindi में। दोस्तों आज का हमारा टॉपिक है automatically post the Hindu RSS feeds on X formerly Twitter. तो दोस्तों आज के इस वीडियो में हम बहुत ही अमेजिंग ऑटोमेशन सीखेंगे कि जब भी The Hindu website पे कोई भी लेटेस्ट आरएसएस फीड रिसीव्ड होगी या फिर कोई न्यूज़ रिसीव्ड होगी तो मैं ऑटोमेटिकली वो सेम न्यूज़ को एज अ ट्वीट शेयर कर सकता हूँ एक्स पर। जी हाँ, पॉसिबल है। आप ये पूरा प्रोसेस ऑटोमेट कर सकते हैं Pabbly Connect की मदद से, जो कि एक अमेजिंग ऑटोमेशन सॉफ्टवेयर है। तो ये ऑटोमेशन आपके लिए कैसे यूजफुल हो सकता है, तो एक एग्जांपल की मदद से समझते हैं। तो मान लीजिए मैं एक फ्रीलांसर हूँ और मैं एक्स पर बहुत ज़्यादा एक्टिव रहता हूँ। मैं रेगुलर बेसिस पे लेटेस्ट न्यूज़ शेयर करता हूँ एज अ ट्वीट मेरे ऑडियंस के साथ। अब मैं चाहता हूं कि पूरा प्रोसेस मैं ऑटोमेट कर लूं, मतलब अगर यही चीज़ मैं मैन्युअली करूंगा तो बहुत टाइम कंज्यूमिंग प्रोसेस है। तो ये ऑटोमेशन बनाने के बाद जब भी कोई लेटेस्ट न्यूज़ रिसीव्ड होगी या न्यू फीड रिसीव्ड होगी हमको The Hindu website पे न्यू आरएसएस फीड पे, तो ऑटोमेटिकली वो एज अ ट्वीट शेयर हो जाएगी एक्स पर। तो ये ऑटोमेशन आप कैसे बना सकते हैं, तो इधर पर हम कॉन्सेप्ट यूज करते हैं Pabbly Connect में ट्रिगर और एक्शन का। तो ट्रिगर में आपको लेना है RSS by Pabbly, action step में आप लेंगे एक्स और पूरा प्रोसेस इजीली हो जाएगा। और मज़े की बात यह है इसमें कोई भी कोडिंग स्किल्स की ज़रूरत नहीं है, आप बहुत ही आसानी से पूरा ऑटोमेशन बना सकते हैं। तो क्या आप भी पूरा प्रोसेस स्टेप बाय स्टेप सीखना चाहते हैं, तो इसके लिए मैं आपको ले चलता हूँ मेरी स्क्रीन पे।
तो दोस्तों स्वागत है आपका मेरी स्क्रीन पे। आपको वीडियो में लास्ट तक बने रहना है जिससे आपको पूरा प्रोसेस स्टेप बाय स्टेप समझ में आ जाए। तो ये है The Hindu की वेबसाइट और इधर मैंने एक्स का अकाउंट भी लॉगिन कर लिया मेरे ब्राउज़र में। तो दोस्तों हमारा ऑब्जेक्टिव क्या है, हमारा ऑब्जेक्टिव ये है कि हम एक्स पर ऑटोमेटिकली न्यू आरएसएस फीड से रिलेटेड ट्वीट करना चाहते हैं। ओके, तो चलिए सीखते हैं पूरा प्रोसेस बिना किसी देरी के। सीधे आपको ले चलता हूँ Pabbly Connect के लैंडिंग पेज पे। दोस्तों आप भी इस पेज पे आ सकते हैं, सिंपली आपके ब्राउज़र में टाइप करके Pabbly dot com slash connect. यहाँ पर आपको दो ऑप्शन मिलते हैं, एक है साइन इन का ऑप्शन, दूसरा है sign up for free option. तो अगर आप एक न्यू यूज़र हैं तो आपको सिंपली क्लिक करना है साइन अप फॉर फ्री वाली बटन पे और आप आपका अकाउंट क्रिएट कर सकते हैं केवल दो मिनट में। दोस्तों आपको अकाउंट क्रिएशन पे हर महीने हंड्रेड फ्री टास्क भी मिलते हैं, जिसकी मदद से आप ऐसे अमेजिंग ऑटोमेशन टेस्ट कर सकते हैं Pabbly Connect में। मैं एक एग्जिस्टिंग यूज़र हूँ इसलिए मैं क्लिक करूँगा साइन इन पर। उसके बाद दोस्तों आपको जाना है Pabbly Connect वाले डायलॉग बॉक्स में और क्लिक करना है एक्सेस नाउ और आप आ जाएंगे Pabbly Connect के डैशबोर्ड पे। यहाँ पर आपको राइट हैंड साइड पे एक बटन दिखेगा क्रिएट वर्कफ्लो का, इस पर आपको क्लिक करना है। तो एक डायलॉग बॉक्स ओपन हो जाएगा आपकी स्क्रीन पे, जो बोल रहा है enter the name of the workflow. तो बेसिकली आपको यहाँ पर आपकी वर्कफ्लो को कोई नाम देना है और सिलेक्ट फोल्डर से आपको पर्टिकुलर फोल्डर सेलेक्ट कर लेना है, जिस भी पर्टिकुलर फोल्डर में आप आपकी वर्कफ्लो को सेव करना चाहते हैं। अगर आप न्यू फोल्डर क्रिएट करना चाहते हैं तो आप क्रिएट अ न्यू फोल्डर वाली बटन पे क्लिक करके इधर से न्यू फोल्डर भी क्रिएट कर सकते हैं। मैं यहाँ पर क्लिक करूँगा क्रिएट वर्कफ्लो पे और लेट से यहाँ पर मेरी वर्कफ्लो को नाम देना चाहता हूँ automatically post the Hindu R S S feeds on X formerly Twitter. तो दोस्तों यही हमारा ऑब्जेक्टिव है। आप आपके अकॉर्डिंग जो भी नाम रखना चाहते हैं आपकी वर्कफ्लो का वो आप इधर पर रख सकते हैं। उसके बाद सिलेक्ट फोल्डर से मैं पर्टिकुलर फोल्डर सेलेक्ट कर लेता हूँ। तो यहाँ पर मैं वर्कफ्लो ऑटोमेशन इंटीग्रेशन वाले फोल्डर में मेरी वर्कफ्लो को सेव करूँगा। क्लिक करेंगे क्रिएट वाली बटन पे।
और आप आ जाएंगे दोस्तों ये वाली स्क्रीन पे। यहाँ पर आपको दो इंपॉर्टेंट मॉड्यूल समझना है जो हमारे ऑटोमेशन में बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल प्ले करते हैं। इनका नाम है ट्रिगर और एक्शन। तो दोस्तों ट्रिगर बोलता है व्हेन दिस हैपेंस, जिसका मतलब होता है जब ऐसा हो। तो एक्शन बोलता है डू दिस, तो ऐसा कर दो। तो बेसिकली ट्रिगर आपके ऑटोमेशन को स्टार्ट करता है। एक्शन में आप वो पर्टिकुलर एक्शन परफॉर्म करेंगे जो आप करवाना चाहते हैं आपकी ऑटोमेशन में। तो यहाँ पर आपको ट्रिगर एप्लीकेशन चूज़ करना है, इधर पर आपको एक्शन एप्लीकेशन चूज़ करना है। तो सबसे पहले हम ट्रिगर वाली स्टेप में काम करेंगे। तो यहाँ पर आपको ट्रिगर एप्लीकेशन चूज़ करना है। तो चूज़ ऐप में इधर पर आपको चूज़ करना है R S S by Pabbly. Okay, तो यहाँ पर हम चूज़ करते हैं आर एस एस और ट्रिगर इवेंट आपको इधर पर चूज़ करना है new item in feed, triggers when a new item is added to the feed. Okay, तो यहाँ पर आप क्लिक करेंगे कनेक्ट वाली बटन पे और आपको इधर पर से फीड यूआरएल देना है और फिल्टर टाइप देना है। ओके, तो यहाँ पर लिखा है वन आवर, मतलब ये एक पोलिंग बेस्ड कनेक्शन है, मतलब हर एक घंटे में Pabbly Connect चेक करेगा कि कोई न्यू फीड रिसीव हुई है हमारे The Hindu website पे या नहीं, और इनकेस अगर रिसीव हुई है तो उसका रेस्पॉन्स यहाँ पर कैप्चर हो जाएगा Pabbly Connect में। ओके, तो यहाँ पर आपको सबसे पहले फीड यूआरएल देना है रेस्पॉन्स कैप्चर करने के लिए। Okay, the RSS triggers will check for updated RSS feed at regular interval. ठीक है, तो यहाँ पर एग्जांपल भी गिवन है, इस हाइपरलिंक पर अगर आप क्लिक करेंगे कैसे ये वर्क करता है मैं आपको डायरेक्टली बताता हूँ। ठीक है, तो सीधे आपको ले चलता हूँ The Hindu की वेबसाइट पे। इधर पर आप देख सकते हैं टॉपिक्स गिवन है जैसे कि बिजनेस, ओके, स्पोर्ट्स से रिलेटेड RSS feeds गिवन है, ओपिनियन, एंटरटेनमेंट, बिजनेस। ओके, तो यहाँ पर हम चूज़ कर लेते हैं फॉर एग्जांपल स्पोर्ट्स। ओके, और यहाँ पर मैं क्रिकेट से रिलेटेड रेगुलर बेसिस पे ट्वीट करना चाहता हूँ X पर, तो यहाँ पर मैं आरएसएस फीड ले लेता हूँ स्पोर्ट्स से रिलेटेड क्रिकेट। ओके, इसको मैं ओपन करता हूँ तो ये आप देख सकते हैं हमको यहाँ पर यूआरएल मिल गया है। ओके, ये यूआरएल को आपको जैसे करना है कॉपी, और जो भी लेटेस्ट न्यूज़ है यहाँ पर उसका रिस्पॉन्स हमको इधर पर कैप्चर होगा Pabbly Connect में। यहाँ पर मैं फीड यूआरएल में इसको डाल देता हूँ और इधर पर फिल्टर टाइप हम रख लेते हैं डिफ़ॉल्ट, जो कि रिकमेंडेड है। अगर आप डिफरेंट गाइड रखते हैं, डिफरेंट पब्लिश डेट रखते हैं फिल्टर टाइप, और इनका डिफरेंस क्या है अगर आप वो जानना चाहते हैं तो आपको लर्न मोर वाली हाइपर लिंक पे क्लिक करना है। तो इधर पर पूरा डॉक्यूमेंटेशन गिवन है, उसके अकॉर्डिंग आप इधर पर फिल्टर सेट कर सकते हैं। ठीक है, तो इधर पर मैंने डिफॉल्ट रख लिया। सिंपली यहाँ पर हम क्लिक करते हैं सेव एंड टेस्ट रिक्वेस्ट वाली बटन पे और आप इधर पर देख सकते हैं हमको यहाँ पर एक पॉजिटिव रेस्पॉन्स मिल गया, टाइटल मिल गया हमको पर्टिकुलर न्यूज़ का, enter gen next new look India start their journey without Virat and Rohit against Zimbabwe. Okay, और इधर पर पब्लिश डेट एंड टाइम यहाँ पर शो रहा है। उसके बाद आप इधर पर देख सकते हैं मीडिया कंटेंट यूआरएल भी हमको यहाँ पर रिसीव हो गया, लिंक हमको यहाँ पर मिल गई है पर्टिकुलर न्यूज़ की। और इधर पर आप डिस्क्रिप्शन देख सकते हैं, पर्टिकुलर जो न्यूज़ है उसका डिस्क्रिप्शन यहाँ पर गिवन है, इधर पर कंटेंट भी गिवन है। ओके, तो बेसिकली हमने इधर पर हमारे ऑटोमेशन की जो फर्स्ट स्टेप है वो यहाँ पर कंप्लीट कर ली है। हमने इधर पर आरएसएस फीड का रिस्पॉन्स कैप्चर कर लिया है Pabbly Connect में। अब दोस्तों हमारा ऑब्जेक्टिव क्या है कि हम ऑटोमेटिकली ये सेम आरएसएस फीड से रिलेटेड ट्वीट करना चाहते हैं X पर भी। तो इसके लिए हम क्या करेंगे, एक्शन स्टेप में आएंगे, चूज ऐप में आपको इधर पर सर्च करना है X Okay, X formerly Twitter. Action event आपको इधर पर चूज़ करना है क्रिएट ट्वीट। सिंपली यहाँ पर आप क्लिक करेंगे कनेक्ट वाली बटन पे, तो यहाँ पर एक डायलॉग बॉक्स ओपन हो जाएगा आपकी स्क्रीन पे जो बोल रहा है कनेक्ट एक्स। तो यहाँ पर आपको जो एक्स का अकाउंट है उसको Pabbly Connect के साथ कनेक्ट करना है। इधर पर आपको दो ऑप्शन मिलते हैं, एक है ऐड न्यू कनेक्शन का, दूसरा है सिलेक्ट एग्जिस्टिंग कनेक्शन का। तो अगर आपने आपका कनेक्शन ऑलरेडी बिल्ड करके रखा है तो आप सिलेक्ट एग्जिस्टिंग कनेक्शन के साथ जा सकते हैं। यहाँ पर आपको प्रीवियस सेव कनेक्शन शो होते हैं। और अगर आप इधर पर चाहते हैं ऐड न्यू कनेक्शन के साथ तो आपको यहाँ पर सिंपली क्लिक करना है कनेक्ट विथ एक्स और फिर आपको इधर पर डालना है क्लाइंट आईडी और क्लाइंट सीक्रेट। तो नीचे इन्फॉर्मेशन गिवन है कैसे आप ये दोनों चीज़ें जनरेट कर सकते हैं। तो आपको इधर पर लर्न मोर वाली हाइपर लिंक पे क्लिक करना है। तो इधर पर पूरा डॉक्यूमेंटेशन गिवन है कैसे आप क्लाइंट आईडी और क्लाइंट सीक्रेट जनरेट कर सकते हैं। ओके, जैसा कि आप इधर पर देख सकते हैं स्क्रीनशॉट्स भी गिवन है। तो आपको क्या करना है, developer dot Twitter dot com पर जाना है, इस पर्टिकुलर लिंक पर आपको क्लिक करना है और फिर आपको इधर पर जाना है डेवलपर पोर्टल पे। ओके, यहाँ पर आपको जाना है प्रोजेक्ट एंड ऐप्स पर, फिर आपको इधर पर पर्टिकुलर ऐप खोल लेना है। ओके, इधर पर आपको जाना है कीज़ एंड टोकन्स पे और इधर पर आपको स्क्रॉल डाउन करना है और आप इधर पर देख सकते हैं क्लाइंट आईडी यहाँ पर शो हो रही है और क्लाइंट सीक्रेट यहाँ पर शो हो रहा है। ठीक है, तो क्लाइंट आईडी हम इधर से कॉपी कर लेते हैं और सिंपली यहाँ पर हम क्लाइंट आईडी में इसको कर देते हैं पेस्ट और इधर पर हमको क्लाइंट सीक्रेट डालना है और इधर पर क्लाइंट सीक्रेट भी हम कॉपी कर लेंगे। यहाँ पर मैं रीजनरेट पे क्लिक करता हूँ। ओके, इसको हम इधर से कॉपी कर लेते हैं और सिंपली यहाँ पर हम क्लाइंट सीक्रेट में इसको कर देते हैं पेस्ट। आपको भी पूरा प्रोसेस कुछ इस तरह करना है और उसके बाद आपको यहाँ पर क्लिक करना है सेव वाली बटन पे और इधर पर फिर आपको एक्सेस देना है आपके एक्स अकाउंट का और आपका जो एक्स का अकाउंट है वो सक्सेसफुली Pabbly Connect के साथ हो जाएगा कनेक्ट। अब इधर पर फील्ड्स देख सकते हैं आप, message, quote tweet ID, direct message, deep link. Okay, तो इधर पर आपको सबसे पहले मैसेज ड्राफ्ट करना है जो मैसेज आप एज अ ट्वीट करना चाहते हैं। ओके, तो यहाँ पर मेरा मैसेज ड्राफ्ट कर लेता हूँ। ओके, तो यहाँ पर मैंने एक सिंपल सा मैसेज ड्राफ्ट कर लिया है, fresh content alert on my RSS feed, explore the latest insights, news and stories. Okay, तो इधर पर अब हम क्या करेंगे, यहाँ पर आपको एक चीज़ समझना है कि ये जो चीज़ मैंने मैनुअली टाइप करी ये हमेशा ऐसी की ऐसी ही जाएगी हर ट्वीट के साथ, बट इधर पर जो हमारा कंटेंट है वो चेंज होना चाहिए। जैसे कि जो भी पर्टिकुलर न्यू न्यूज़ का टाइटल है वो चेंज होना चाहिए। तो इसलिए इधर पर हम मैपिंग का इस्तेमाल करेंगे जो कि एक इंपॉर्टेंट स्टेप है। तो डेटा मैप आप कैसे करेंगे ये आप देख सकते हैं, प्रीवियस स्टेप का रिस्पॉन्स यहाँ पे शो रहा है। तो इधर से आपको डेटा मैप करना है। तो यहाँ पर हम टाइटल मैप कर देते हैं, हमने मैप कर दिया। फिर इधर पर हम जो लिंक है वो भी इधर पर हम मैप कर देते हैं। ओके, तो इस पर्टिकुलर लिंक को ओपन करके जो यूज़र है, जो फीड है उसको रीड कर सकता है। ओके, तो ये जो मैंने स्टेप परफॉर्म करी, मतलब प्रीवियस स्टेप से डेटा मैप करा, इसको बोलते हैं मैपिंग। इसकी मदद से आप हमेशा डायनेमिक रिस्पॉन्स जनरेट कर सकते हैं। इसका मतलब ये हुआ कि जब भी आपका वर्क फ्लो रन होगा और जो भी न्यू रिस्पॉन्स आपको रिसीव्ड होगा प्रीवियस स्टेप में, वो रिस्पॉन्स ऑटोमेटिकली इधर पर जाएगा, रिस्पॉन्स चेंज हो जाएगा क्योंकि हम डेटा मैप कर रहे हैं। कोई भी चीज़ आप इधर पर मैनुअली टाइप करेंगे वो हमेशा स्टैटिक रहेगा, वो चेंज नहीं होगा। इस चीज़ का आपको इधर पर ध्यान रखना है। ठीक है, तो कुछ इस तरीके से इधर पर आपको डेटा मैप करना है। यहाँ पर आप कोई ट्वीट आईडी और डायरेक्ट मैसेज डीप लिंक भी ऐड कर सकते हैं। अभी मैं ब्लैंक छोड़ रहा हूँ, रिक्वायर्ड नहीं है। सिंपली यहाँ पर हम क्लिक करते हैं सेवन सेंड टेस्ट रिक्वेस्ट वाली बटन पे।
और जी हाँ दोस्तों, आप इधर पर देख सकते हैं हमको यहाँ पर एक पॉजिटिव रेस्पॉन्स मिल गया। इधर पर डेटा आईडी शो हो रही है और डेटा टेक्स्ट में यहाँ पर जो मैसेज हमने ऊपर ड्राफ्ट करा है वो इधर पर हमको शो हो रहा है, ठीक है। तो कुछ इस तरीके से ये ऑटोमेशन वर्क करने वाला है। आइए चेक करते हैं एक्स पर और इधर पर मैं करता हूँ refresh. Fresh content alert on my RSS feed, explore the latest insight, news and stories. यहाँ पर आप देख सकते हैं टाइटल आ गया है न्यूज़ का और इधर पर इमेज के साथ यहाँ पर शो हो रहा है। अगर मैं इस पर क्लिक करूँगा तो जो पर्टिकुलर यूज़र है वो उसको रीड कर सकता है ऑटोमेटिकली। आप इधर पर देख सकते हैं सीधे रीडायरेक्ट कर दिया हमको इसने The Hindu RSS feed में। ओके, तो आप इधर पर देख सकते हैं। ऑलराइट, तो दोस्तों कुछ इस तरीके से ऑटोमेशन वर्क करने वाला है। कुछ इस तरीके से आप आरएसएस बाय Pabbly की मदद से न्यू आरएसएस फीड का डेटा कैप्चर कर सकते हैं Pabbly Connect में और फिर वो सेम फीड को आप शेयर कर सकते हैं एज अ ट्वीट एक्स पर भी। तो दोस्तों कुछ इस तरीके से ऑटोमेशन वर्क करने वाला है। इधर पर लिखा है वन आवर, मतलब ये पोलिंग बेस्ड कनेक्शन है, मतलब हर एक घंटे में Pabbly Connect चेक करेगा कि कोई न्यू फीड आई है The Hindu website की आरएसएस फीड्स में या नहीं। ओके, अगर आप ये टाइम रिड्यूस कराना चाहते हैं तो आप हमको मेल कर सकते हैं इसके रिगार्डिंग फोरम पे। तो दोस्तों क्या आप भी इस पूरे ऑटोमेशन पे काम करना चाहते हैं या इस ऑटोमेशन को टेस्ट करना चाहते हैं तो इस वर्कफ्लो की जो लिंक है वो मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में शेयर कर दूंगा। तो आप बड़े ही आसानी से सेम वर्कफ्लो को क्लोन करके उस पर काम कर सकते हैं। और अगर दोस्तों आपको इस वर्कफ्लो में कोई भी डाउट हो तो आप मेरे को कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएँ। Thank you.
यही नहीं दोस्तों, आप और भी अमेजिंग ऑटोमेशन बना सकते हैं Pabbly Connect की मदद से और आप हमको मेल कर सकते हैं support at the rate Pabbly dot com पे। अगर आपको कोई क्यूरी है तो आप हमको मेल कर सकते हैं forum at the rate Pabbly dot com पे। और अगर आपको प्राइसिंग रिलेटेड कोई इशू है तो आप हमको रीच आउट कर सकते हैं इस पर्टिकुलर लिंक पे। दोस्तों अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो इसको लाइक करें, शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें।